मुझे धमकी दी नहीं और मुझे कोई दे दे पाता नहीं है धमकी, और धमकी उमकी ना मैं सुनता हूँ। अब भीतर घात और बाहरी घात कहना हारने के बाद ये गलत बात है। चुनाव तो हारते जीतते रहते हैं, हम भी हारे हैं, हम भी हारे हैं तो दूसरे भी हारे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चुनाव तो हार जीत चलती रहती है।
संजय राउत कह रहे हैं कि BJP की जो मोदी की सरकार है वो बनेगी नहीं और बनेगी तो टिकेगी नहीं।
आप निश्चित रहिए, सरकार बनेगी, 9 तारीख को शपथ होगी। पूरे 5 साल जिस तरीके से पहले 10 साल चली है, पूरे 5 साल फिर सरकार चलेगी। 29 में फिर चुनाव होगा और फिर चुनाव के बाद देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बनेंगे, आप निश्चित समझ लें। देखिए, मुसलमान वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलता नहीं है। अगर किसी के दिमाग में गलतफहमी है कि मुसलमान उसे वोट देता है तो बिना मतलब की गलतफहमी है। मुसलमान ना कभी भारतीय जनता पार्टी को वोट देता है ना देगा, और जब नहीं देगा तो बिना मतलब में चर्चा करनी भी बेकार है उसकी।
नमस्कार, UP Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं उस्मान चौधरी। लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आ गया। वेस्ट यूपी की बात करें तो BJP को बड़ा झटका लगा है। समाजवादी पार्टी ने BJP को बड़ा डेंट दिया है। चाहे मुजफ्फरनगर हो, चाहे कैराना हो, चाहे सहारनपुर हो, बहुत बड़ी टक्कर समाजवादी पार्टी और Congress BJP को वेस्ट यूपी में देती हुई दिखाई दी है। हमारे साथ वेस्ट यूपी के फायर ब्रांड नेता sangeet som है। आखिर हम उनसे पूछेंगे BJP की हार क्यों? सर, UP Tak में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या कहना है, BJP को एक बड़ा डेंट दिया है समाजवादी पार्टी ने वेस्ट यूपी में, और BJP का नारा था कि 80 में से 80 हम जीतेंगे, लेकिन आधे से ज़्यादा गठबंधन ने, जो इंडिया गठबंधन था, उसने सीट जीत ली है। आखिर क्यों ऐसा हुआ, क्या मानते हैं आप?
देखिए, पहले तो मैं देश के उन सभी लोगों को जो जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया या नहीं दिया, मैं बधाई देना चाहता हूं कि 60 साल के बाद फिर से कोई प्रधानमंत्री तीसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बनने जा रहे हैं। देश के सभी लोगों को बधाई, पूरे देश को बधाई। जिस तरीके से 10 साल की सरकार में नरेंद्र भाई मोदी जी ने देश का नाम विश्व पटल पर रखा, जो हमारी इकोनॉमी थी उसे किस तरीके से बढ़ाया, देश के लोगों को किस तरीके से संभाल के, किस तरीके से नौकरी के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में बढ़ाया, करीब 30 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से निकाला, ये सब उसी की देन है कि तीसरी बार भी पूर्ण बहुमत के साथ एनडीए की सरकार बनने जा रही है। रही बात पश्चिमी उत्तर प्रदेश की, आपने जैसा बताया है, हाँ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में थोड़ा हमें झटका लगा है, वो हम लोगों के लिए जांच का विषय है, क्यों लगा है उसे हम लोग पार्टी को, हम क्या पूरी पार्टी को ये देखना चाहिए कि क्यों लगा, उसका क्या कारण है, उसकी समीक्षा जरूर होनी चाहिए।
जो प्रत्याशी हारे हैं उनका कहना है कि भीतरघात हुआ है, अपने ही लोगों ने हराया है। क्या ऐसा है वेस्ट यूपी में ऐसा भी चल रहा है?
अब भीतर घात और बाहरी घात कहना हारने के बाद ये गलत बात है। चुनाव तो हारते जीतते रहते हैं, हम भी हारे हैं, हम भी हारे हैं तो दूसरे भी हारे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चुनाव तो हार जीत चलती रहती है। और लेकिन समीक्षा इस बात की होनी चाहिए कि जो अब हारे आगे ना हारे, आगे जीतें, उसके लिए काम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी की तो एक सतत प्रक्रिया है कि चलती रहती है, चुनाव के बाद तुरंत चुनाव शुरू हो जाता है।
वो क्या कह रहे हैं, हम ठीक है, आप क्या मानते हैं, क्या यहाँ वेस्ट यूपी में भीतरघात हो रहा है? क्या पार्टी में फूट पड़ गई है?
नहीं, कोई पार्टी में फूट नहीं है, लेकिन हाँ कार्यकर्ता निष्क्रिय रहे हैं, उस निष्क्रियता का कारण जरूर जानना पड़ेगा। क्यों कार्यकर्ता निष्क्रिय रहे, क्यों वोटिंग परसेंटेज कम हुआ, क्यों भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता घर से नहीं निकला, वो बिल्कुल समीक्षा का विषय है, उसकी समीक्षा होनी चाहिए और हर हालत में होनी चाहिए।
हम मेरठ की बात करें तो मेरठ में रामायण में राम का किरदार निभाने वाले प्रत्याशी को लाया गया, क्योंकि वोट परसेंटेज पिछली बार बहुत कम रह गया था, वोट का आंकड़ा। लेकिन इस चुनाव में भी ऐसा देखने को मिला कि कहीं ना कहीं वो संघर्ष पूरे दिन चला और बड़ी मुश्किल से सीट जीती। वहीं मुजफ्फरनगर बिल्कुल हार गए, कैराना हार गए, जो सहारनपुर वो हार गए। तो उसमें यही बात आ रही है कि कहीं ना कहीं जो भीतरघात है और जो आपस में ये फूट चल रही है।
देखिए, मैं जैसा अभी आपने मेरठ की चर्चा करी, आपने मुझसे चुनाव के बीच में भी एक दिन बात की थी, तो मैंने आप लोगों से कहा था कि आप निश्चित समझिए मेरठ सीट हम जीतने जा रहे हैं। आपने मेरठ का जब मुझसे पूछा था, मुजफ्फरनगर हारे हैं तो मुजफ्फरनगर की जांच होनी चाहिए। मुझ पे मुजफ्फरनगर की सरधना विधानसभा की जिम्मेदारी थी। मुजफ्फरनगर में सरधना विधानसभा शायद नहीं हारे हैं, ये आप देख लेंगे, चालीस वोटों का कुछ अंतर रहा है। इतना के बाद भी सरधना विधानसभा हम बराबर पे लेके गए हैं, हमने नहीं हारने दिया है। बुढ़ाना हम हारे हैं, ये विषय जांच का है कि भाई बुढ़ाना हमारी मजबूत सीट है, भारतीय जनता पार्टी की उसे क्यों हारे। चरथावल हमारी मजबूत सीट है, भारतीय जनता पार्टी की उसे हम क्यों हारे, ये जांच का विषय है। वे दोनों विधानसभा हम बड़ी वोटों से,
आपके लिए भी कहा जाता है कि आप भी लगे रहे ना ठाकुरों को, आपने जाके समझाया और कहीं ना कहीं आपकी जो हार हुई थी उसमें संजीव बालियान का नाम आया था, उसका बदला लेने के लिए आपने उनको ये लगे रहे कि भाई हराना है।
तो फिर तो मैं सरधना विधानसभा पर हरा देता, लेकिन सरधना विधानसभा पर तो नहीं हारे। हमने वायदा करा था, आप लोगों से भी करा था, देश के यशस्वी गृह मंत्री जी से भी करा था, देश के प्रदेश के मुख्यमंत्री जी से भी करा था, हमारे प्रत्याशी हैं उनका भी फोन आया था, तो हमने सबको कहा था आप सरधना नहीं हारेंगे।
उन्होंने ये कहा कि मैं जीत जब चुनाव आ जाएगा उसके बाद में देखूंगा, धमकी भी दी थी सुना बीच में।
अच्छा, पता नहीं वो आपने देखी होगी, मुझे धमकी दी नहीं और मुझे कोई दे, दे पाता नहीं है धमकी, और धमकी उनकी ना मैं सुनता हूँ और ना उन्होंने धमकी दी, तो, तो प्यार से कहा था कि हम चुनाव के बाद बैठ के बात करेंगे।
समाजवादी पार्टी को BJP के लोग कह रहे थे कि समाप्त पार्टी हो चुकी है, लेकिन समाजवादी पार्टी ने बहुत बड़ा डेंट दिया है चुनाव में।
देखिए, समाजवादी पार्टी ने हाँ थोड़ा सीटें ज़्यादा आई हैं और उसका कारण कई है। मैंने जैसा बताया कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की निष्क्रियता बहुत बड़ी एक चीज़ रही है। हमारा कार्यकर्ता उस तरीके से नहीं लगा जिस तरीके से लगना चाहिए था, उसका नुकसान हम लोगों को हुआ है। लेकिन समाजवादी पार्टी समाज पार्टी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप निश्चित समझिए कि एक बार कुछ सीटें आने से कुछ नहीं होता। समाजवादी पार्टी इस ज़िंदगी में भारत उत्तर प्रदेश में सरकार नहीं बना पाएगी।
संजय राउत कह रहे हैं कि BJP की जो मोदी की सरकार है वो बनेगी नहीं और बनेगी तो टिकेगी नहीं।
आप निश्चित रहिए, सरकार बनेगी, 9 तारीख को शपथ होगी। पूरे 5 साल जिस तरीके से पहले 10 साल चली है, पूरे 5 साल फिर सरकार चलेगी। 29 में फिर चुनाव होगा और फिर चुनाव के बाद देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बनेंगे, आप निश्चित समझ लेना।
संगीत जी, मेरा ये सवाल है, क्या क्या कमी रही जिस तरीके से क्या BJP अपनी जो बात थी वो जनता तक नहीं पहुंचा पाई? 400 पार का नारा, इतना बड़ा नारा दिया, 80 में से 80 का नारा दिया, लेकिन फिर ये रिजल्ट,
देखिए, कहीं ना कहीं मैंने बताया ना, कहीं ना कहीं हम लोगों की दिक्कत रही है, कमी रही है।
क्या मतलब क्या कमी रही है वो थोड़ा सा उस पर हम
मैं, मैं, मैंने आपको जैसे बताया कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता किसी कारणवश, मैं कारण नहीं समझ पा रहा हूं, वो एक्टिव नहीं रहा।
क्यों?
अब वही, वही तो विषय है, मैं उसी को तो कह रहा हूं कि उसकी समीक्षा होनी चाहिए, पार्टी में उसकी समीक्षा हो, क्यों एक्टिव नहीं हुआ, ऐसी क्या कमी थी, जो हमारे प्रत्याशी थे क्या उनकी कोई कमी थी, क्या संगठन की कमी थी, ये सब जांच का विषय है।
क्या 400 पार का नारा जो था वो उसने बेफिक्र कर दिया कार्यकर्ताओं को कि 400 जीत रहे हैं, कोई बात नहीं, हो जाएगा ऐसे ही?
अब ये कहना अभी मेरे लिए मुश्किल है, लेकिन 400 पार का नारा हमने दिया था। आप निश्चित समझिए कि हम 300 के आसपास रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में 400 ही पार करेंगे, आप चिंता मत करिए।
मेरा आखिरी सवाल ये है, BJP ओवर कॉन्फिडेंस में रह गई क्या यूपी में, और कहीं ना कहीं जो इंडिया गठबंधन था उसने अपने वोट परसेंटेज बढ़ा लिया, मुसलमानों का, दलितों का वोट ले जाने में कामयाब रहे,
देखिए, मुसलमान वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलता नहीं। अगर किसी के दिमाग में गलतफहमी है कि मुसलमान उसे वोट देता है तो बिना मतलब की गलतफहमी है। मुसलमान ना कभी भारतीय जनता पार्टी को वोट देता है ना देगा, और जब नहीं देगा तो बिना मतलब में चर्चा करनी भी बेकार है उसकी।
यानी कि उनको वोट उसका मिल गया, वो कामयाब रहे इस बात पे।
अब बिल्कुल उन्हें तो मिला ही है, अब भारतीय जनता पार्टी को एक भी वोट नहीं मिला है, कहीं एक भी वोट भारतीय जनता पार्टी को। मैंने अभी देखा, वो कोई खबर देख रहा था मैं रामपुर की, एक गांव में 300 कुछ घर बने हैं लेकिन वोट एक भी नहीं निकली है। तो ये मुस्लिम गांव की स्थिति है, तो इसमें और इससे ज़्यादा क्या कहेंगे।
ठीक है, क्या कहना चाहेंगे अब इस रिजल्ट पे, क्या कहना है अब?
आप कुछ मत कहलवाइए, बधाई पूरे देश को बधाई, और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री तीसरी बार बन रहे हैं। 5 साल में वो निर्णय लिए जाएंगे जो रुके हुए काम थे सब पूरे किए जाएंगे।
तो ये थे संगीत सोम, फायर ब्रिगेड नेता हैं BJP के। हालांकि जो हमने सवाल पूछे उसका कहीं ना कहीं घुमावदार जवाब देते हुए नजर आए कि आखिर क्या रहा जो वेस्ट यूपी में BJP को इतना बड़ा झटका समाजवादी पार्टी ने दे दिया। समाजवादी पार्टी ने ही, Congress ने भी वेस्ट यूपी में BJP को झटका दिया है और जो सहारनपुर की सीट है उसने जीत ली है। लेकिन जीत जीत होती है। एनडीए का इनका कहना है कि एनडीए सरकार बना रहा है। हालांकि जो विपक्ष है, आईएनडीआईए जो गठबंधन है, उसने कहा है कि सरकार बन भी जाएगी तो चलेगी नहीं। देखते हैं क्या होगा। उस्मान चौधरी, मेरठ, UP Tak.